Hello viewers, KB Thind class में आप सबका स्वागत है और आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं NCERT psychology class ट्वेल्थ के चैप्टर नंबर टू आत्म एवं व्यक्तित्व के अंतर्गत रोजेनज्विग चित्रगत कुंठा अध्ययन, वाक्य समापन परीक्षण और व्यक्तांकन परीक्षण। तो शुरू करते हैं आज की क्लास। पिछले वीडियो में हमने प्रक्षेपी तकनीक के अंतर्गत रोर्शाक इंक ब्लॉट टेस्ट और टीएटी का अध्ययन किया था। व्यक्तित्व मापन की प्रक्षेपी विधियों में आज हम तीन अन्य परीक्षणों का अध्ययन करेंगे। सबसे पहले हम अध्ययन करते हैं रोजेनज्विग का चित्रगत कुंठा अध्ययन, जिसे इंग्लिश में रोजेनज्विग पिक्चर फ्रस्ट्रेशन स्टडी या पिक्चर फ्रस्ट्रेशन टेस्ट कहा जाता है। शॉर्ट फॉर्म में इसे पीएफ स्टडी या pftest कहते हैं। इस परीक्षण का निर्माण रोजेनज्विग ने ये जानने के लिए किया था कि कुंठा उत्पन्न करने वाली स्थिति यानी फ्रस्ट्रेशन उत्पन्न करने वाली सिचुएशन में लोग किस तरह से आक्रामक व्यवहार करते हैं। इस परीक्षण का निर्माण रोजेनज्विग ने ये जानने के लिए किया था कि कुंठा उत्पन्न करने वाली स्थिति में लोग किस तरह आक्रामक व्यवहार की अभिव्यक्ति करते हैं। कुंठा उत्पन्न करने वाली स्थिति यानी वो स्थिति, वो सिचुएशन जिसमें कुंठा उत्पन्न होती है, कुंठा यानी फ्रस्ट्रेशन। तो सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि कुंठा या फ्रस्ट्रेशन होता क्या है। हमारे किसी लक्ष्य को प्राप्त करने में बाधा या रुकावट आती है तो उस बाधा या रुकावट के कारण जो झुंझलाहट, बेचैनी या निराशा उत्पन्न होती है उसी को फ्रस्ट्रेशन या कुंठा कहते हैं। एक बार फिर समझिए कि हमारे किसी काम में अगर कोई बाधा आती है या हमारे किसी लक्ष्य में कोई रुकावट आती है तो उससे हम झुंझलाते हैं, बेचैन होते हैं या निराश होते हैं। तो ये बेचैनी, झुंझलाहट या निराशा की जो स्थिति होती है उसी को कुंठा या फ्रस्ट्रेशन कहते हैं। तो जब हम कुंठित होते हैं या फ्रस्ट्रेटेड होते हैं तो ऐसी स्थिति में हम आक्रामक व्यवहार करते हैं। इसी को जानने के लिए कि फ्रस्ट्रेशन वाली सिचुएशन में लोग किस तरीके से अग्रेसिव बिहेवियर को एक्सप्रेस करते हैं, रोजेनज्विग ने इस टेस्ट को बनाया। अब हम देख लेते हैं कि इस टेस्ट में होता क्या है। इस टेस्ट में कुछ व्यंग चित्र होते हैं जिनमें डिफरेंट टाइप की सिचुएशंस दिखाई गई होती हैं। अब यहाँ ये भी समझ लेना जरूरी है कि व्यंग चित्र क्या होते हैं। व्यंग चित्र यानी ऐसे चित्र, ऐसे पिक्चर्स जिसमें व्यंग्य होते हैं। तो व्यंग्य क्या होते हैं? किसी को ताना मारने के लिए या चिढ़ाने के लिए या परेशान करने के लिए कही जाने वाली बात को व्यंग्य कहते हैं। इस परीक्षण में कई सारे चित्र होते हैं जिनमें विभिन्न प्रकार की कुंठा उत्पन्न करने वाली स्थितियों को दिखाया गया होता है। यानी चित्र में जो लोग होते हैं वो एक तरह से ऐसी सिचुएशन उत्पन्न कर रहे होते हैं या ऐसी बात कर रहे होते हैं जिससे व्यक्ति परेशान हो जाए, बेचैन हो जाए या निराश हो जाए। यानी चित्र में एक व्यक्ति इस तरह की बात कर रहा है या इस तरह की सिचुएशन उत्पन्न कर रहा है जिससे दूसरा व्यक्ति फ्रस्ट्रेटेड हो जाए, यानी उसमें फ्रस्ट्रेशन उत्पन्न हो, या फिर किसी फ्रस्ट्रेशन उत्पन्न करने वाली सिचुएशन की तरफ व्यक्ति का ध्यान खींचा जाता है और फिर प्रयोज्य यानी सब्जेक्ट से ये पूछा जाता है कि दूसरा व्यक्ति इस सिचुएशन में क्या करेगा या क्या कहेगा। दूसरा व्यक्ति यानी जो फ्रस्ट्रेटेड है वो इस सिचुएशन में क्या कहेगा या क्या करेगा, किस तरह से रिएक्ट करेगा। एग्जाम्पल के तौर पर आप इस चित्र को देख सकते हैं। इस चित्र में एक व्यक्ति कुछ इस तरह की बात कह रहा है जिससे सामने वाले को फ्रस्ट्रेशन फील हो। अब जिस व्यक्ति के ऊपर ये टेस्ट हो रहा है वो व्यक्ति इस करेक्टर के साथ खुद को कोरिलेट करेगा और यहाँ पर फ्रस्ट्रेशन वाली सिचुएशन में यानी जो व्यक्ति, जो ये सामने वाला व्यक्ति कह रहा है उसकी बात पर किस तरह से अनुक्रिया देगा, किस तरह से रिएक्ट करेगा, वो यहाँ पर प्रयोज्य को लिखना है। इस तरह के बहुत सारे पिक्चर्स होते हैं जिनमें कुंठा उत्पन्न करने वाली परिस्थिति या वाक्य होते हैं और प्रयोज्य को ये बताना होता है कि इस तरह की परिस्थिति में वो किस तरह से अनुक्रिया देगा। प्रयोज्य जो भी अनुक्रिया देता है या जो भी रिस्पॉन्स करता है उसका विश्लेषण किया जाता है और विश्लेषण करते समय यानी उसका एनालिसिस करते समय इस बात को देखा जाता है कि व्यक्ति जो आक्रामकता दिखा रहा है वो आक्रामकता किस प्रकार की है और किस दिशा में है। आक्रामकता का प्रकार यानी वो आक्रामकता प्रत्यक्ष है या अप्रत्यक्ष है। प्रत्यक्ष आक्रामकता यानी मारना, पीटना, धक्का मुक्की करना, इस तरह की आक्रामकता, और अप्रत्यक्ष आक्रामकता यानी सामने वाले को ताने देना, बात सुनाना, गाली गलौज करना, यानी मौखिक रूप से आक्रामकता इसके अंतर्गत आएगी। तो आक्रामकता किस प्रकार की है और किस दिशा में है? दिशा से मतलब आक्रामकता व्यक्ति की स्वयं के प्रति हो सकती है, सामने वाला यानी जो फ्रस्ट्रेशन देने वाला व्यक्ति है उस व्यक्ति के प्रति हो सकती है या वातावरण के प्रति हो सकती है। तो इस बात को जांचने का प्रयास किया जाता है, इस बात को समझने का प्रयास किया जाता है आक्रामकता किस प्रकार की है और किस डायरेक्शन में है। साथ ही ये जांचने का प्रयास भी किया जाता है कि व्यक्ति जो रिएक्शन दे रहा है, व्यक्ति जो अनुक्रिया कर रहा है, उस अनुक्रिया में किस बात पर बल दिया गया है। कुंठा उत्पन्न करने वाली वस्तु की ओर आक्रामकता है या जो फ्रस्ट्रेटेड व्यक्ति है उसके बचाव पर बल दिया गया, उसके संरक्षण पर बल दिया गया है, या फिर समस्या के रचनात्मक समाधान पर बल दिया गया है। रचनात्मक समाधान यानी समस्या का इस तरह से सॉल्यूशन, यानी जो कुंठा उत्पन्न करने वाली परिस्थिति है उसको इस तरीके से सॉल्व किया जाए जिससे फ्रस्ट्रेशन की जो सिचुएशन है वो टल जाए, किसी का कोई नुकसान ना हो। आक्रामकता की दिशा वातावरण के प्रति हो सकती है या फिर खुद के प्रति हो सकती है, या फिर ये भी हो सकता है कि सिचुएशन को टालने का प्रयास किया जाए या फिर सिचुएशन की इम्पोर्टेंस को बिल्कुल कम कर दिया जाए, घटा दिया जाए। तो सिचुएशन को टाल देने से या उसकी इम्पोर्टेंस को बिल्कुल कम कर देने से, यानी उसका बिल्कुल, यानी उस घटना को, उस बात को तूल न देने से आक्रामकता की जो स्थिति है वो समाप्त हो जाती है। आक्रामकता की जो स्थिति है वो खत्म हो सकती है, समाप्त हो सकती है। Rosenzweig के पिक्चर फ्रस्ट्रेशन टेस्ट को पारिक ने इंडियन पॉपुलेशन के लिए, यानी भारतीय जनसंख्या पर उपयोग करने के लिए इसका इंडियन एडेप्टेशन किया है, यानी भारतीय परिस्थितियों में इसे रूपांतरित किया है। अब हम बात करते हैं वाक्य समापन परीक्षण, जिसे Sentence Completion Test या वाक्य पूर्ति परीक्षण भी कहा जाता है। Sentence Completion Test या वाक्य पूर्ति परीक्षण या वाक्य समापन परीक्षण के नाम से ही स्पष्ट है कि इस परीक्षण में विभिन्न प्रकार के इनकम्प्लीट सेंटेंसेस होते हैं, यानी अपूर्ण वाक्य होते हैं, और इन वाक्यों का शुरुआती भाग यानी प्रारंभिक भाग सब्जेक्ट के सामने प्रस्तुत किया जाता है और सब्जेक्ट को उस अधूरे वाक्य को पूरा करना होता है। ऐसा माना जाता है कि सब्जेक्ट उस अधूरे वाक्य के अंतिम भाग को जिस भी तरीके से कंप्लीट करता है या पूरा करता है, उससे उसकी जो भी अभिवृत्तियां होती हैं, अभिवृत्तियां यानी एटीट्यूड, यानी व्यक्ति का जो नजरिया होता है, दृष्टिकोण होता है, उसकी जो अभिप्रेरणाएं होती हैं यानी जो उसके मोटिवेशंस होते हैं, और कॉन्फ्लिक्ट्स यानी द्वंद्व, उनको वो रिफ्लेक्ट करता है अपने आंसर्स के जरिए, यानी जिस तरीके से वो सेंटेंस को पूरा करता है उनके द्वारा वो अपने अचेतन मन की जो भी अभिवृत्तियां होती हैं, प्रेरणाएं होती हैं और द्वंद्व होते हैं यानी कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं, उनको रिफ्लेक्ट करता है। द्वंद्व यानी मानसिक संघर्ष। इस परीक्षण के जरिए प्रयोज्य अपने अचेतन मन में छुपे हुए मोटिव्स को यानी प्रेरणाओं को एक्सप्रेस कर सकते हैं। वाक्य समापन परीक्षण का एक सैंपल दिया हुआ है जिसे आप देख सकते हैं। ये कुछ अधूरे वाक्य हैं। जैसे पहला वाक्य है मेरे पिता। अब व्यक्ति इस सेंटेंस को अपने हिसाब से पूरा करता है। अब वो पूरा करने में जिस भी तरीके से पूरा करता है उससे उस व्यक्ति के बारे में बहुत कुछ जाना जा सकता है, उसकी पर्सनालिटी के बारे में जाना जा सकता है। मान लीजिए वो व्यक्ति इस सेंटेंस को इस तरह पूरा करता है कि मेरे पिता मुझे बहुत अधिक प्यार करते हैं, या वो ये कह सकता है कि मेरे पिता से मुझे नफरत है या मेरे पिता से मैं बहुत डरता हूँ। तो जिस भी तरीके से वो इस सेंटेंस को पूरा करता है उससे उसके बारे में जानकारियां मिलती हैं। इसी तरह से अगला सेंटेंस है, मुझे सबसे अधिक भय। यहाँ पर व्यक्ति को जिस भी चीज से, जिस भी व्यक्ति से या जिस भी परिस्थिति से भय लगता है उसके बारे में वो यहाँ पर बताएगा। तीसरा वाक्य, मेरी माँ के बारे में सबसे अच्छी बात है कि। चौथा वाक्य है, मुझे इस बात पर गर्व है कि। तो ये सभी सेंटेंसेस इस तरह के हैं कि इनको प्रयोज्य जिस भी तरीके से पूरा करता है वो कहीं ना कहीं अपने पर्सनालिटी के डिफरेंट टाइप के एस्पेक्ट्स को रिफ्लेक्ट करता है। सो व्यूवर्स, ये थी आज की क्लास। कैसी लगी आज की क्लास? अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। धन्यवाद।